जय हिंद साथियों, CISF HCM and ASI के नोटिफिकेशन में दिया गया है कि the minimum percentage of mark for qualification in written examination mode for next stage will be under. अर्थात इनका कहने का अर्थ ये है कि मिनिमम जो क्वालिफिकेशन मार्क होगा आपको नेक्स्ट स्टेज में जाने के लिए वो जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 35 percent, O B C S C S T के लिए 33 परसेंट। तो बहुत सारे लोगों का ये डाउट है कि क्या 33 एंड 35 परसेंट लाने पर हमें टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा, जिस तरीके से अभी CISF fireman में इन्होंने किया। CISF fireman में भी इन्होंने ऐसा ही दिया था कि minimum qualifying mark for qualification in a written examination for next stage will be under. अर्थात सेम इन्होंने CISF fireman में भी बताया था कि नेक्स्ट स्टेज के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क 35 परसेंट एंड 33 परसेंट होगा, और वही सेम इन्होंने CISF HCM 2022 के नोटिफिकेशन में बताया है कितना मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क होगा। तो क्या 35 परसेंट लाने वालों को भी टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा या फिर नहीं, उसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। और टाइपिंग के लिए कट ऑफ कितना जा सकता है, क्योंकि आपको पता होगा कि वैकेंसी अभी बढ़ चुकी है, तो कितना सेफ स्कोर हो सकता है, क्योंकि टाइपिंग के लिए ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं बचा हुआ है। अगर आप अभी कट ऑफ के चक्कर में लगे रहेंगे और बाद में अगर आप टाइपिंग नहीं कर पाते हैं, और टाइपिंग इसका टफ होता है, ऐसा नहीं है कि टाइपिंग आसान होता है, तो बाद में बहुत सारे लोग टाइपिंग में बाहर होते हैं। अभी 2019 वालों का टाइपिंग हो रहा है, उसमें मुश्किल से 15 से 20 परसेंट लोग पास हो रहे हैं, तो टाइपिंग में अच्छे अच्छे नंबर वाले भी बाहर हो जाते हैं। तो अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो टाइपिंग पर भी फोकस करना होगा। कितने मिनिमम मार्क पर आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, क्या सभी को बुलाया जाएगा, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा एंड फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे का जो भी अपडेट होगा, जैसा ही रिजल्ट आएगा, जो भी अपडेट होगा इसके फाइनल रिजल्ट तक हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो आगे का अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए, ये इसका नोटिफिकेशन है और ये CISF constable fireman का है। मैं फुल नोटिफिकेशन ओपन करके दिखा देता हूँ जिससे कि आप लोगों को ट्रस्ट हो जाए। तो देखिए, ये CISF fireman का नोटिफिकेशन है, इसमें भी इन्होंने सेम चीज़ लिखी थी, किंतु इन्होंने फिर भी सभी को बुला लिया जिसके भी 35 परसेंट से ज़्यादा नंबर थे। यहाँ पर देखिए, इन्होंने यहाँ पर लिखा था, यहाँ पर देख सकते हैं minimum percentage of mark for qualification in written examination है 35% और 30%। और नीचे सेम चीज़ इन्होंने लिखा था कि qualification mark mean that the person scoring less than qualifying mark will be called for next stage if vacancy remain unfilled. The candidate will be called for next stage on the basis of their position in merit list. अर्थात सेम चीज़ें इन्होंने दोनों नोटिफिकेशन में लिखा था। अभी इन्होंने जो है CISF fireman में सभी को बुला लिया जिनके 35 परसेंट तैंतीस परसेंट से ज़्यादा थे। अब इन्होंने ऐसा क्यों किया, क्या इसमें सभी को बुला सकते हैं या फिर नहीं? देखिए फ्रेंड्स, ये उन्हीं के ऊपर डिपेंड करेगा कि ये 35 पर सभी को लेते हैं या फिर नहीं।
इनका स्टेज जो था वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का था, इसलिए इन्होंने सभी को बुला लिया। और आपका जो नेक्स्ट स्टेज होगा वो टाइपिंग का होगा। तो उम्मीद बहुत ही कम है कि ये सभी को टाइपिंग करा पाएंगे, क्योंकि 35% तो लगभग सभी लाते हैं। अर्थात अगर कम कैंडिडेट होंगे तो हो सकता है थोड़ा से चांस बन सकते हैं। अगर बहुत ही कम कैंडिडेट एग्जाम दिए होंगे, वो 35 से ज़्यादा आ रहे होंगे, तो यहाँ पर उम्मीद हो सकती है कि हाँ ये बुला लें, किंतु वैसे बहुत ही कम उम्मीद है कि ये सभी का टाइपिंग करा पाएंगे। क्योंकि टाइपिंग कराने में देखिए डीवी कराने में कुछ नहीं है, सभी को बुला लेंगे, वहाँ पर अपने सेंटर पर डीवी चेक करके भेज देंगे। बाकी यहाँ पर टाइपिंग कराने में इनको हर एक कैंडिडेट को एक सिस्टम देना पड़ता है, सॉफ्टवेयर मैनेज करना पड़ता है कि कौन सा इन्हें कंटेंट देना है, उसका रिजल्ट भी बताना पड़ता है। तो उम्मीद बहुत कम है कि 35 पर ये सभी को पास करेंगे, अर्थात ये कट ऑफ जरूर लगाएंगे, जैसा कि 2019 की भर्ती में भी इन्होंने कट ऑफ लगाया। फायरमैन में डीवी था शायद इसलिए इन्होंने बुला लिया, किंतु उनकी मर्जी की बात है, ये कुछ भी कर सकते हैं। बाकी देखिए अगर आपके 35 नंबर हैं, 35 प्लस है, अगर ये 35 पर मान लीजिए बुला भी लेते हैं, फिर भी आप टाइपिंग करके क्या करेंगे, कट ऑफ तो हाई जाएगी, वैकेंसी जितनी है उतने ही लोग ये बुलाएंगे, सभी को बुलाते हैं फिर भी टाइपिंग करने का कोई मतलब नहीं रह जाता। एक निश्चित आपका अगर स्कोर है, अच्छा खासा स्कोर है, तो आप टाइपिंग कीजिए। अभी मिनिमम कितना हो सकता है वो मैं अभी यहाँ पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं। अगर इतना आपका नंबर है तो 100% आप सेलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि देखिए इस बार जो सेलेक्ट किए जाएंगे 710 वैकेंसी है, इसका 15 गुना, तो आप ये मान चलिए कि लगभग 10,000 से ज़्यादा लोग इस बार सेलेक्ट किए जाएंगे। और जो 2019 वाला कट ऑफ लगा था उसमें आपने देखा कि लगभग 6000 कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए थे, चौंसठ सौ अप्रॉक्स सेलेक्ट किए गए थे, तो 6000 उसमें सेलेक्ट किए गए थे, इसमें 10,000, तो आप समझ सकते हैं लगभग दो गुने के बराबर, डेढ़ गुने से ज़्यादा ही है। तो यहाँ पर आप ये समझिए कि पिछली बार यहाँ पर देखिए उन्यासी कट ऑफ गया था, तो इस बार 4 से 5 नंबर कम हो सकता है, क्योंकि टाइपिंग के लिए उन्यासी पिछली बार 19 में गया था, जबकि उसमें कम लोग बुलाए गए थे, इस बार ज़्यादा बुलाए जाएंगे, तो उम्मीद है कि इतना जो है कट ऑफ रहेगा। अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो आप फुल डेडिकेट होकर अपनी टाइपिंग की तैयारी कीजिए, फुल डेडिकेट होकर इतने में आप जो है आ सकते हैं। ये देखिए ये फीमेल की कट ऑफ है, ये मेल की कट ऑफ है। और देखिए बहुत सारे लोगों का ये डाउट आता है एएसआई का, देखिए वो एक ही कट ऑफ लगता है, आपको टाइपिंग अलग अलग देना पड़ेगा। अगर आप उसमें कट ऑफ में भी आते हैं उसका कट ऑफ जारी होगा, अगर आपके इतने नंबर है फिर तो आप उस कट ऑफ में आ ही जाएंगे, उसका तो कट ऑफ कम ही रहेगा उसमें, क्योंकि ज़्यादा लोग बुलाए जाते हैं, लगभग 30 गुना लोग बुलाए जाते हैं, तो एक ही कट ऑफ इसी एग्जाम के बेस पर वो कट ऑफ लगाएंगे। अगर आप स्किल टेस्ट जो एएसआई वाले हैं, अगर आप उनका शॉर्ट हैंड दे देते हैं, उसमें पास हो जाते हैं, फिर तो आपका उसमें सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि उसका कट ऑफ इससे कम ही रहेगा। अब यहाँ पर एचसीएम वालों के लिए देख सकते हैं, अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो आप 100% श्योर होकर अपनी तैयारी कीजिए, क्योंकि टाइपिंग में बहुत सारे लोग बाहर होते हैं। और अभी देखिए ये आपके रा स्कोर अगर इतने हैं फिर तो नॉर्मलाइजेशन होगा, आपका और बढ़ जाएगा। आपके जो है 70 प्लस भी है रा स्कोर, तो आप ये मान चलिए कि हाँ आपका सिलेक्शन होने की पूरी पूरी संभावना है। तो ये इसका टाइपिंग का कट ऑफ हो सकता है, बाकी 2-4 नंबर और आपका अगर नॉर्मलाइजेशन में मिल जाएगा फिर तो आपका फाइनल हो ही जाएगा। देखिए जिनके इतने रा स्कोर है उनका तो फाइनल के फुल चांसेस है, क्योंकि 2-4 नंबर अगर नॉर्मलाइजेशन में मिलेगा उतना अगर बढ़ेगा फिर तो सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी टाइपिंग के बाद ज़्यादा नहीं बढ़ता है क्योंकि बहुत ही कम लोग ये बुलाते हैं और टाइपिंग में बहुत सारे लोग बाहर होते हैं। तो चलिए आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए, आपके कितने नंबर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और 35 पर बहुत ही कम उम्मीद है कि ये सभी को बुला लेंगे, और अगर सभी को बुला ही लेंगे फिर भी कोई मतलब नहीं रहता है क्योंकि कट ऑफ तो फाइनल बाद में बढ़ ही जाएगा। तो आप इतने उम्मीद कीजिए कि इतने नंबर हैं तो आपके सिलेक्शन हो जाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।